नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिवाकर दत्त शर्मा और आप देख रहे हैं Discover New. जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, अभी जो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय HPU ने जो b.Ed entrance exam है उसकी डेट को आउट कर दिया है। जो 2022 का हमारा जो b.Ed का एग्ज़ाम होने जा रहा है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मई को इस बार कंडक्ट किया जाएगा। तो आप सभी में से बहुत से ऐसे छात्र होंगे जो अभी टीचिंग की ओर जो, जो अपने करियर का सोच रहे होंगे, टीच, टीचिंग में अपना करियर बनाने की सोच रहे होंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं अगर अपनी इस वीडियो के बनाने का पर्पज़ आपको थोड़ा सा बताऊं तो जब मैंने इस एग्ज़ाम की तैयारियां शुरू की थी तो अभी इनिशियली होता क्या है, जब हम b.Ed की तैयारियां शुरू करते हैं तो हम बेसिकली बहुत सी बुक्स बाज़ार से परचेज़ करते हैं। तो पर हमें जो एक कंटेंट होता है, कंप्लीट कंटेंट जो आपको थ्रू आउट प्रिपरेशन जो हेल्प करेगा और जो, जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा, वो एक बुक में कभी भी आपको नहीं मिलेगा, वो प्रॉपर बुक में नहीं मिलेगा। जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ, जब मैंने अटैम्प्ट दिया था तो मुझे ऐसी कोई प्रॉपर बुक नहीं मिली थी, मुझे बहुत अपने सोर्सेज को डाइवर्स करना पड़ा था, मुझे बहुत जगहों से पढ़ना पड़ा था। तो इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ यही है कि मैं आपको एक प्रॉपर गाइडेंस दे सकूं और साथ ही साथ इस वीडियो में हम क्या करने जा रहे हैं, एक, एक कोर्स शुरू करने जा रहे हैं जो जिसमें हम बहुत सारी चीज़ों को कवर करेंगे अपने थ्रू आउट द कोर्स। हम टीचिंग या फिर टीचिंग एप्टीट्यूड कह लो या फिर आप कमीशंस कह लो, ये सभी चीज़ें, हिंदी टीचिंग एप्टीट्यूड, कमीशंस और आपके मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो अपने थ्रू आउट कोर्स हम कवर करेंगे। तो बेसिकली इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ यही है कि आपको एक बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग मिल जाए कि क्या-क्या बुक्स हैं, क्या-क्या रिसोर्सेज आपको फॉलो करने चाहिए इस प्रेपरेशन को करने के लिए। और साथ ही साथ इस अगर, अगर आप सिर्फ एक बेसिक नॉलेज लेना चाहते हैं या आप अपने सोर्सेज पता करना चाहते हैं, बुक्स पता करना चाहते हैं, तो यही वीडियो आपके लिए सफिशिएंट है। लेकिन यदि आप अपनी प्रेपरेशन में जो देखिए थोड़ा सा अपना वैल्यू एडिशन करना चाहते हैं, आप बुक्स तो पढ़िए, नो डाउट आप बुक्स पढ़िए, जो आप, जो मैं आपको रिसोर्सेज जो आपको मैं बताऊंगा वो, वो भी आप पढ़िए, पर साथ ही साथ यदि आप इन वीडियोज़ को देखोगे जो मैं अपने इस कोर्स में बनाने जा रहा हूँ, जो बहुत सारे टॉपिक्स को कवर करूँगा, तो ये क्या करेंगी, आपकी प्रेपरेशन में वैल्यू एडिशन करेगी कि आप कोई टॉपिक पढ़ते हो, आप यहाँ से वीडियो देख के उसे प्रॉपर रिवाइज कर सकते हो। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर। हाँ, वेट अ मिनट। हाँ, तो ये थोड़ा सा हम पेपर, पेपर को थोड़ा सा एनालाइज अगर हम प्रीवियस ईयर के हिसाब से करें तो इसमें जो आपका general knowledge and awareness, awareness रहता है वो रहता है थर्टी मार्क्स का। आपको थर्टी मार्क्स का जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस रहेगा। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं दोस्तों, जैसे कि H P G K, H P G K इसमें आपका कवर हो जाता है, इंडियन जी के आपका इसमें कवर हो जाता है। साथ ही साथ थोड़ा सा करंट मैं आपको कह लूँ या फिर मैं थोड़ा सा साइंस, साइंस वाला पोर्शन जो आपको ये सभी, सभी कुछ चीज़ें इसमें आ, हम कवर कर लेते हैं। तो basically general knowledge and awareness thirty marks का रहता है, उसके साथ ही साथ ट्वेंटी मार्क्स की आपकी जनरल हिंदी रहती है बीस नंबर की, और जनरल इंग्लिश, इंग्लिश में आपका जनरल इंग्लिश में क्या आएगा, आपका ग्रामर पोर्शन, ये सभी चीज़ें, मॉडल टेंसेज वगैरह, वॉइसेज, नरेशंस वगैरह, सब चीज़ें आपको ट्वेंटी मार्क्स में यहाँ इंक्लूड हो जाएंगी। और रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स आपका ट्वेंटी मार्क्स का आएगा, और टीचिंग एजुकेशन सॉरी एजुकेशन कमीशन जो आपका ट्वेंटी मार्क्स का और टीचिंग एप्टीट्यूड फोर्टी मार्क्स का। तो देखिए दोस्तों, आपका टोटल वन फिफ्टी मार्क्स का जो ये कंप्लीट बीएड का एंट्रेंस रहने वाला है, ये कम्प्लीटली वन फिफ्टी मार्क्स का रहने वाला है। तो यदि मैं इन प्रीवियस पेपर्स पैटर्न को एनालाइज करने की कोशिश करूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि जो एजुकेशन कमीशन और टीचिंग एप्टीट्यूड है, ये आपको 60 मार्क्स का आ रहा है। कंसिस्टेंटली पिछले कुछ सालों में 60 मार्क्स का आपको ये आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये फैक्टर जो है education commission and teaching aptitude, ये बहुत ही मेजर रोल प्ले करेगा आपके कहाँ, आपकी सिलेक्शन में बहुत ही मेजर रोल प्ले करेगा। तो जिसकी कमांड इन इन दो टॉपिक पे बहुत ही अच्छे से है, इन दोनों टॉपिक पे, उसके चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कि वो इस एग्ज़ाम को इजीली क्वालिफाई कर जाएगा। यदि मैं दोस्तों अपनी बात करूं तो मैंने 2021 का अटैम्प्ट दिया था और और लकीली मैं उसको क्वालिफाई कर पाया और अभी करंटली मैं जी सी टी ई यानी कि government college of teacher education Dharamshala में सेकंड सेमेस्टर का बी एड का स्टूडेंट हूँ। तो आ, तो देखेंगे तो जो मैंने अपने अटैम्प्ट के समय रियलाइज़ किया, जो ये दो फैक्टर थे twenty marks and forty marks, education commission and teaching aptitude and attitude, ये एक बहुत ही मेजर फैक्टर है जो आपकी सिलेक्शन को डिसाइड करेंगे। साथ ही साथ रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स, इंग्लिश, ये सभी फैक्टर, पर जो मेजर फैक्टर मैं कह रहा हूँ, ये दो मेजर फैक्टर रहने वाले हैं। ये हम अपने देखेंगे भी अपने कोर्स को जब हम पढ़ेंगे तो किस तरह से हम एनालाइज करेंगे, किस तरह से इन एजुकेशन कमीशन को पढ़ेंगे, वो सभी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। और और मैं जो मैंने स्ट्रेटजीज़ फॉलो की थी या फिर मैंने जो मिस्टेक की थी अपनी प्रिपरेशन के टाइम, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा और बताऊँगा कि आपको अपनी अपनी स्ट्रेटजी में क्या क्या चेंजेस लाने चाहिए ताकि आप जो अपने एफर्ट्स को मिनिमाइज़ करके एक अच्छी अप्रोच के साथ आगे जा पाओ। अब नेक्स्ट स्लाइड की ओर यदि हम बढ़ते हैं तो नेक्स्ट स्लाइड को देखेंगे हम बुक्स एंड रेफरेंसेस, आपको कहाँ कहाँ से पढ़ना है, क्या क्या रेफरेंसेस आपको लेने हैं। तो बेसिकली दोस्तों जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस के लिए सबसे बेस्ट आपको रहेगा हिमाचल दर्पण। ये सभी बहुत से लोग लोग इसको फॉलो भी कर रहे होंगे और कुछ बहुत से लोगों ने सब इसे पढ़ा भी होगा। यदि आपने नहीं पढ़ा या आपके पास नहीं है ये बुक, तो इस प्रेपरेशन में आप इस बुक को ज़रूर ऐड अपनी प्रेपरेशन में ऐड कर दीजिएगा। क्योंकि यदि आप देखेंगे ना, यदि जो डिफरेंट डिफरेंट पब्लिकेशंस हैं, जैसे कि स्वर्ण है या फिर कोई और भी पब्लिकेशंस हैं, तो उसमें जो आपका मैंने देखा अपनी प्रिपरेशन के दौरान जो हिमाचल जीके का जो वहाँ पे लेवल था वो काफ़ी हाई लेवल का आपको जीके वहाँ पे दिया दिया रहता है। तो यानी कि वो उतना हाई लेवल का आपका जीके वो बीएड के एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाता है, जो मैंने रियलाइज़ किया। तो सबसे बेस्ट वे यही है कि आप हिमाचल जीके के लिए हिमाचल दर्पण को फॉलो करिए, और जिसमें भी आप कंफर्टेबल है, हिंदी में कंफर्टेबल है, इंग्लिश में कंफर्टेबल है। बेस्ट बात इस बुक की ये है कि आपको बहुत से प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस करने को मिल जाते हैं और पता लग जाता है आपको कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, या ज़रूरी नहीं है b.ed exam में ही, और भी बहुत सारे एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। साथ ही साथ आप जब प्रीवियस पेपर को एनालाइज करेंगे, हम करेंगे इसी अपने कोर्स में, जब हम प्रीवियस ईयर को एनालाइज करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि इंडियन जीके का भी कुछ रेलेवेंट पोर्शन पूछा जा रहा है, जिसका प्रपोर्शन बेशक कम है पर पूछा जा रहा है। तो उसके लिए मैं प्रेफर करूँगा भारत दर्पण। यदि आप इंडियन जीके के बारे में यदि आप कुछ भी नहीं जानते हो और अगर आप सिर्फ इसी पेपर के लिए अभी बेसिक तैयारियां करना चाहते हो, ये टारगेट आपका यही पेपर है, अभी आपने इसी पेपर को क्वालिफाई करना है, तो उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा भारत दर्पण। वो लोग जो भारत दर्पण को पढ़ चुके हैं या फिर इंडियन जीके को थोड़ा एडवांस लेवल में पढ़ना चाहते हैं, उनको अभी बेसिकली में लूसेंट इंडिया की, लूसेंट की एक बुक आती है इंडिया के लिए, उसको रिकमेंड करूँगा। आप लूसेंट वाली बुक को पढ़ें, उसमें भी आपको एक काफ़ी अच्छा अप्रोच मिल जाएगा। मैं क्यों आपको भारत दर्पण के लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि सेम वही बात कि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो यदि आप थ्योरी में भी नहीं जाते हो, यदि आप सीधा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो भारत दर्पण में आपको बहुत से क्वेश्चन मिल जाएंगे जो पूछे भी जा रहे हैं, बहुत सालों से पूछे पूछे भी जा रहे हैं। तो आ, ये जनरल नॉलेज के लिए बुक हो गई है। साथ उसके बाद देखते हैं हिंदी के लिए। हिंदी के लिए बेस्ट बुक है लूसेंट की है। आप जनरल हिंदी के लिए लूसेंट की एक बुक ले लीजिए। तो उसमें भी आपको, उससे आपको आपकी जो है वो बहुत से कॉन्सेप्ट्स हैं जो है क्लियर हो जाएंगे। तो उसके बाद इंग्लिश के लिए, ऑन इंग्लिश के लिए दोस्तों मैं मैंने जब अपनी प्रिपरेशन की थी तो मैंने पर्टिकुलरली इंग्लिश का जो सेक्शन है वो तैयार नहीं किया था, जिस वजह से मेरे जो इंग्लिश वाला सेक्शन में उसमें बहुत ही कम स्कोर कर पाया। तो लेकिन आपको क्या करना है, ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स देखने हैं। ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स किसके देखने हैं, जब हम अपने कोर्स में प्रीवियस ईयर एनालाइज करेंगे, या ज़रूरी नहीं है मैं अपने कोर्स में ही एनालाइज कर, कर कि मैं मेरे कोर्स को ही आप देखो जो मैं एनालाइज करवाऊँ, आप खुद से एनालाइज कर सकते हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स को और उसमें देख सकते हैं कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिसको वो टच कर रहा है, जैसे कि modal tenses, voice and narration, ऐसे बहुत सारे टॉपिक हैं जिसे जिसे वो टच करेगा। आप उन्हीं सिलेक्टेड टॉपिक को, दोस्तों मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कि आपको इसकी तैयारियां कैसे करनी है, प्रीवियस ईयर को अच्छे से एनालाइज कीजिए, जो जो टॉपिक प्रीवियस ईयर में आ रहे हैं बस आप उन्हीं को ही तैयार कीजिए, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। अगर टाइम की बात करूँ, 45 डेज़ आज के बाद आपके पास रह जाते हैं। इन 45 डेज़ में आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करनी है, सिलेबस को कवर करना है। तो इंग्लिश के लिए जैसे मैंने कहा ऑनलाइन लेक्चर्स देखिए। किसके ऑनलाइन लेक्चर देखने हैं, जो टॉपिक प्रीवियस ईयर में आ रहे हैं सिर्फ उन्हीं उन्हीं के आपको ऑनलाइन लेक्चर्स देखने हैं। और उसके बाद रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स की अगर यदि मैं बात करूँ तो दोस्तों मैं अपने यूट्यूब चैनल पर क्या करने वाला हूँ, अपने उस कोर्स में आपको कंप्लीट रीजनिंग और मैथमेटिक्स की कंप्लीट वीडियोस प्रोवाइड करवाऊंगा, जिसमें आप जो जितनी भी बीएड के लिए आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सारे मैं उसमें कवर कर दूंगा। तो इसके लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर रिलाई कर सकते हो। अगेन वही बात, जो लोग सेल्फ स्टडी करते हैं वो वो क्या करेंगे, कोई भी एक बुक खरीद के ले आएंगे मार्केट से रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स की, अरिहंत अरिहंत की भी मार्केट में मिलती है, तो उसको आप खरीद सकते हो और खुद से सेल्फ प्रिपरेशन कर सकते हो। पर प्रिपरेशन उन्हीं टॉपिक्स की करनी है जो प्रीवियस ईयर में आ रहे हैं। आप देखेंगे भी बहुत कि वही टॉपिक्स पिछले लगातार सात आठ साल से वही उसी टॉपिक से, उन्हीं टॉपिक को सिलेक्टेड टॉपिक से पूछा जा रहा है। फिर मैं एजुकेशन कमीशन की बात कर दूं तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे तो एजुकेशन कमीशन के बारे में पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, साथ में ऑनलाइन वेबसाइट पे ऑनलाइन वेबसाइट पे आपको जाके एजुकेशन कमीशन के बारे में पढ़ना है। देखिए ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि मैं 2021 की बात करूं, जब मैंने अटैम्प्ट दिया था तो उसमें क्या देखा गया था कि जो जो एजुकेशन कमीशन है वो पूरे के पूरे एजुकेशन कमीशन जब मैं पेपर एनालाइज कर रहा था एक ही वेबसाइट से मैक्सिमम एजुकेशन कमीशन आपके उन्होंने डाल दिए थे और एक ही वेब वेबसाइट से डाले भी कैसे थे, उन्होंने इवन की आपके जो ऑप्शंस है उन्हें भी चेंज नहीं किया था। तो देखिए दोस्तों, जो एजुकेशन कमीशन के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो हो जाती है ऑनलाइन वेबसाइट। जितनी ज़्यादा ऑनलाइन वेबसाइट्स के ऊपर आप एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो आप कीजिए। और जो और अपने यूट्यूब चैनल पे भी मैं अब इसको कवर कर, करूंगा ही करूंगा। तो उसके बाद देखते हैं teaching attitude and aptitude. Teaching attitude and aptitude की भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियोस कवर करूंगा और साथ ही साथ आपको क्या करना है, ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर भी इनके बारे में देखते रहना है। तो इन सब चीज़ों के बाद दोस्तों आ, मैं आपको बता दूं मैं अपने यूट्यूब चैनल पे क्या-क्या पढ़ाने वाला हूं। तो दोस्तों मैं इस अपने कोर्स में आपको पहली बात है मैं आपको पढ़ाऊँगा एजुकेशन कमीशन, उसके बाद टीचिंग एप्टीट्यूड में पढ़ाऊंगा और रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स का वाला पोर्शन भी मैं कवर कर दूंगा और हिंदी वाला पोर्शन भी मैं कवर कर दूंगा। तो आपको खुद से क्या पढ़ना होगा, खुद से आपको जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस पढ़ना होगा। जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस जैसे कि मैंने बताया हिमाचल दर्पण से आप पढ़ सकते हो, खुद से अच्छे से आप प्रिपेयर कर सकते हो। और साथ ही साथ आपको इंग्लिश खुद से पढ़नी होगी। अभी जो 2022 का अटैम्प्ट देंगे उनके लिए क्या पता मैं इन जो जनरल नॉलेज है इंग्लिश वाला सेक्शन है वो कंप्लीट ना कर पा पाऊँ टाइम से, तो वो दो क्या करेंगे, जैसे जैसे यदि वो मेरे कोर्स को फॉलो करते हैं करेंगे फ्यूचर में तो उन, उन्हें क्या करना है, मेरे कोर्स को तो देखना देख, देखना है और साथ ही साथ पूरे डे में क्या करना है, आपको जनरल नॉलेज खुद से पढ़नी है और इंग्लिश वाला सेक्शन भी आपको खुद से पढ़ना है। तो ये तो ये सब चीज़ें जो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे पढ़ाऊँगा और साथ ही साथ जहाँ मैंने वेबसाइट को के बारे में आपको बताया है यहाँ से आपको खुद से विजिट करना है और मैं बताऊँगा कुछ एक वेबसाइट्स के बारे में आपको जहाँ से आपको पढ़ना होगा अपनी प्रिपरेशन के दौरान, जिन वेबसाइट्स को आपको फॉलो करना होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड स्लाइड की ओर। तो दोस्तों जो हमारा कोर्स रहने वाला है कोर्स रहने वाला है तो उसमें किस तरह से हम प्रोसीड करेंगे, किस तरह से हम अपने कोर्स में आगे बढ़ेंगे, तो कोर्स के बारे में थोड़ी सी डिटेल आपको दे देता हूँ। तो कोर्स में क्या है दोस्तों, हम सबसे पहले क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करेंगे। एनालाइज कैसे करेंगे, उनको सॉल्व करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करेंगे, कंप्लीटली सॉल्व करेंगे। उनके मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स वाले पोर्शन को भी डिटेल में सॉल्व करेंगे, सभी पोर्शन को डिटेल में सॉल्व करेंगे और लगभग आठ से नौ क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के हम सॉल्व करेंगे। और तो और इन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को हम तीन वीडियोज़ में वीडियोज़ में सॉल्व करेंगे। तो एक ही क्वेश्चन पेपर की आपको तीन वीडियो प्रोवाइड करवा दी जाएंगी, तीन पार्ट्स में हम एक क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। तो इस तरह से जो आठ से दस क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने में लगभग हमारे लगभग दस एक दिन का हमें जो अप्रॉक्सीमेट समय है वो लग जाएगा। जैसे ही हम इन प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करेंगे और सॉल्व करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे आप कैपेबल हो जाएंगे ये जानने में कि क्या एग्जामिनर किस तरह के क्वेश्चन पूछता है, क्या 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 ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमें बिल्कुल छोड़ के नहीं जाने हैं। तो सबसे पहले मैं क्यों कर रहा हूँ प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर से ही मैं क्यों शुरू कर रहा हूँ, क्योंकि जब हम इन क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे बहुत से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, बहुत से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। वो चाहे आप एजुकेशन कमीशन में बात करोगे, चाहे आप टीचिंग एप्टीट्यूड में बात करोगे, जीके में बात करोगे, हर जगह आपको बहुत से ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो रिपीट होंगे।
तो उसके बाद जब हमारा प्रीवियस ईयर वाला सेक्शन जो ये कंप्लीट हो जाएगा दस दिनों के बाद, तो उसके बाद हम क्या शुरू करेंगे, एजुकेशन कमीशन को शुरू करेंगे। एजुकेशन कमीशन के लिए हमने फाइव डेज़ अलॉट किए हैं। तो फाइव डेज़ में हम कंप्लीट एजुकेशन कमीशन की थ्योरी प्लस इसके जो एम सी क्यूज़ हैं उन सभी को कवर करेंगे। उसके बाद हम टीचिंग एप्टीट्यूड पे जाएंगे। टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए भी मैंने जो फाइव डेज़ यहाँ पे रखे हैं। अब देखो दोस्तों, मैं सबसे पहले education commission and teaching aptitude को ही क्यों करवा रहा हूँ, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, इनकी वेटेज सिक्सटी मार्क्स की है। जो आपकी सिलेक्शन है इन्हीं दो चीज़ों पर डिपेंड करेगी। हो सकता है दोस्तों आपकी मैथमेटिक्स बहुत अच्छी हो, आपकी इंग्लिश हिंदी बहुत अच्छी हो, इसमें आप पूरे पूरे मार्क्स भी स्कोर कर लो। पहले वैसे ही पूरे पूरे मार्क्स स्कोर करना पॉसिबल नहीं है, कुछ एक हो जाता है, कुछ ना कुछ गलती हमसे हो ही जाती है। पर फिर भी अगर आप बाकी चीज़ों में ब्रिलियंट हो, फिर भी अगर आपके पास इन दो सेक्शन में ठीक कमांड नहीं है तो देखेंगे आप, आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने में आपको दिक्कत आएगी। तो उसके बाद जब ये हमारे, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, पहले एजुकेशन कमीशन, टीचिंग एप्टीट्यूड और प्रीवियस ईयर को सॉल्व कर रहा हूँ। दोस्तों यदि आप इतने में भी आप मेरा कोर्स फॉलो करोगे तो जो आधे से ज़्यादा प्रिपरेशन है, यहीं तक आपकी आधे से ज़्यादा प्रिपरेशन हो जाएगी हो जाएगी। इसके बाद देखते हैं हम reasoning and mathematics. Reasoning and mathematics के लिए मैंने दस डे, टेन डेज अलॉट किए हैं। इसमें हम जितने भी टॉपिक्स बी एड में इंपॉर्टेंट होंगे मैं सभी कवर करूँगा। उसके बाद जनरल हिंदी के लिए मैंने टेन डेज अलॉट किए हैं, तो इसमें टेन डेज़ में मैं कंप्लीट जनरल हिंदी को भी ख़त्म कर दूंगा। तो दोस्तों यदि हम टाइम देखें तो ये कंप्लीट हो जाते हैं फोर्टी डेज़। तो फोर्टी डेज़ का जो ये शेड्यूल है, किस तरह से हम पढ़ेंगे, ये सारा मैंने आपके साथ डिस्कस किया। इसके बाद फोर्टी फाइव डेज़ हमारे पास लगभग आज से एग्ज़ाम के लिए रहते हैं। तो फाइव डेज़ में आप रिवीजन के लिए मैंने रखे हैं कि आप पाँच दिनों में फिर रिवाइज भी इन सभी चीज़ों को कर पाओ। देख जो दोस्तों हम इन अपने कोर्स में कवर नहीं कर पाएंगे उसके लिए क्या करना है, जैसे कि हम कवर क्या नहीं कर पाएंगे, हम एक जीके वाला पोर्शन कवर नहीं कर पाएंगे और एक इंग्लिश वाला इंग्लिश वाला पोर्शन जो है हम कवर नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, खुद से डेली डेली बेसिस पे जीके भी पढ़ना है और साथ साथ इंग्लिश भी पढ़ना है। तो ये सब चीज़ें आपको साथ साथ पढ़नी है। और अपनी अपनी प्रिपरेशन के साथ साथ दोस्तों आपको और और एक चीज़ मैं आप बता दूं आपको कि यदि आप बुक ख़रीदना ही चाहते हो, यदि आप बुक ख़रीदना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो कि एक बुक अपने पास खरीद के रख सकते हो, किसकी, b.ed की। इसके अलावा जो मैंने अदर बुक्स बताई है तो आपको खरीद के रखनी ही है। दोस्तों कभी ना कभी आपकी जब जब भी आप इसके बाद भी प्रिपेयर करोगे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, जितनी मैंने आपको बुक बताई है बिल्कुल बेसिक सी बुक है, इतनी बुक्स आपके पास होनी ही होनी चाहिए यदि आप प्रिपरेशन शुरू करते हो किसी भी चीज़ की। तो यदि मैं इस पर्टिकुलर b.ed exam की बात करूँ तो मेरी ये पर्सनल सजेशन है कि आप एक बुक खरीद लीजिए। एक बुक क्यों खरीद लीजिए, ताकि जब हम प्रीवियस ईयर को सॉल्व करें, एजुकेशन कमीशन को, टीचिंग एप्टीट्यूड को सॉल्व करें, ताकि आपके पास भी एक रेलेवेंट मटेरियल हो रिवाइज करने के लिए। क्योंकि आप देखेंगे जो बुक्स होंगी उनमें बहुत से एजुकेशन कमीशन दे रखे होंगे और बहुत से टीचिंग एप्टीट्यूड दे रखे होंगे। तो एक बुक आप b.ed की भी खरीद लीजिएगा जो जो आपको education commission and teaching aptitude में हेल्प करेगी।
तो दोस्तों इसके बाद हमने, हम क्या देख रहे हैं, okay wait a second, okay, तो ये प्रीवियस ईयर का एजुकेशन कमीशन टीचिंग एप्टीट्यूड ये, ये सब हमारा कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों क्या हो गया यार, <clears throat> और, और अंत में दोस्तों <clears throat> और अंत में दोस्तों मैं थोड़ा सा आपको बीएड की, बीएड के बारे में थोड़ी सी ब्रीफ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। वैसे आप सभी को पता भी होगा। तो जो बेसिकली बीएड में जो entrance examination जो कंडक्ट करती है उसमें कितनी, दो ही गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स है आपके पास, एक HPU है और एक GCTE धर्मशाला वाला, जो आपके पास धर्मशाला वाला गवर्नमेंट कॉलेज है जो आपकी बीएड करवाता है। ये दो, इन्हीं दो पे आपको सरकारी में आपका जो सरकारी सीट्स है सिर्फ यहीं पे अवेलेबल है। तो दोस्तों HPU में कितनी सीट्स है, HPU में टोटल 100 सीट्स है और GCTE में कितनी है, 200 सीट्स। तो टोटल आपके पास टोटल कितनी है, तो टोटल आपके पास 300 सीट्स हैं। 300 सीट्स के लिए यदि मैं अपने टाइम की बात करूं 2021 में कितने लोगों ने अटैम्प्ट, अटैम्प्ट किया था, ये किया था 17,500 लोगों ने। तो देखिए दोस्तों आ, ये नंबर भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। आपको अपनी जो प्रेपरेशन है उसे थोड़ा सीरियसली, सीरियसली भी लेना होगा। तो अब बात करते हैं कि यदि आप क्वालिफाई कर जाते हैं इस एग्ज़ाम को तो क्या फ़ायदा आपको होने वाला है। तो दोस्तों ये आपने देखा होगा कि जो प्राइवेट, प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उसमें यदि आप बीएड करते हो तो उसकी बहुत हाई फ़ी आपके ऊपर चार्ज की जाती है, जैसे कि एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दस हज़ार के आसपास जो आप फ़ी है बीएड की, सिर्फ बीएड की फ़ी ही फ़ी की बात कर रहा हूँ, इतनी लगभग आपके से चार्ज कर दी जाती है। इसी के, इसी के साथ साथ यदि आप HPU या फिर धर्मशाला से बीएड करते हो तो वहाँ आपको कितनी चार्ज की जाती है पर सेमेस्टर, तो पर सेमेस्टर सिर्फ आपको 5000 चार्ज किया जाता है। तो देखिए दोस्तों एक जो, जो आपकी फ़ी, फ़ी, फ़ी स्ट्रक्चर है इसमें बहुत ही ड्रास्टिक जो आपको डिफरेंस दिख रहा है। कहाँ 5000 है तो 5000 को यदि मैं 4 से भी मल्टीप्लाई करता हूँ 4 सेमेस्टर की, तब भी ये 20,000 22,000 के आसपास आपकी कंप्लीट जो बीएड है आ, वो कंप्लीट हो जाती है। वहीं कहाँ ये 1,10,000 के आसपास। तो सिर्फ ये मैं बता रहा हूँ कि सिर्फ ये फ़ी ही फ़ी में डिफरेंस नहीं है। आप यहाँ की यदि आप GCTE से करते हो तो आपको आपकी जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो भी काफ़ी अच्छी मिलेगी, आपको रेगुलर क्लासेस होंगी, आपको लगेगा कि आपको एक टीचर की तरह तैयार कर, कर दिया जाएगा ताकि आप आ, आने वाले टाइम में एक अच्छे, अच्छे से सोसाइटी को सर्व कर, कर पाओ। तो दोस्तों अब अंत में इस पूरी जो हमारी ये वीडियो है इसको कंक्लूड करते हैं। तो कंक्लूजन में यही है कि आपको मैंने इस बुक में, इस वीडियो, इस वीडियो में बुक्स के रेफरेंसेस बताए हैं, आपको कहाँ कहाँ से पढ़ना है, रिसोर्सेज बताए हैं, वेबसाइट्स के लिंक्स लिंक्स तो नहीं दिए हैं मैंने, वेबसाइट्स के बारे में बताया है और साथ ही साथ मैंने बताया है कि हम कोर्स भी जल्दी लॉन्च करने वाले हैं। कल कल या परसों के बाद, कल या परसों से मैं जो है रेगुलरली वीडियोस अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करना शुरू कर दूंगा। तो वो उन्हें आप अपने जो जो आप प्रिपरेशन है उसमें वैल्यू एडिशन करने के लिए उन उन्हें यूज़ आप कर सकते हो, रिवीजन के लिए उन्हें आप यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे से b.ed exam की तैयारी करेंगे और एक अपनी ओर से बेस्ट टू बेस्ट इस एग्ज़ाम में देंगे। Thank you so much.